यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो विवेक पाल टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल का बटन दबाना न भूलें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन हमारे चैनल का आपको मिले।
हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आप सभी लोग का स्वागत है फ्रेंड्स। ठीक है, तो सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें और फ्रेंड्स हमारे वीडियो को पूरा देखने के बाद इसे पे कमेंट भी करें फ्रेंड। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है, हमने यह आपको बताने का कोशिश किया है कि आप कैसे पुली साइज से उसका पुली स्पीड कैसे दूसरे जो दूसरा पुली है उसका दूसरे पुली का स्पीड कैसे आप फाइंड करोगे फ्रेंड्स। ठीक है, इसको बोलते हैं वी ड्राइव सिस्टम। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि हमारा एक छोटा वाला जो पुली है उसका डायामीटर हमने आठ इंच रखा है और जो बड़ा वाला पुली है उसका डायामीटर हमने सोलह इंच रखा हुआ है फ्रेंड्स। ठीक है, छोटे वाले पुली का जो आरपीएम है वो चौदह सौ आरपीएम है और यह दोनों पुली भी बेल्ट से कनेक्टेड है, जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स। ठीक है, जो छोटा वाला पुली है फ्रेंड्स वह खुद घूम रहा है, वो उसको बोलेंगे ड्राइविंग पुली, और ये छोटे वाले पुली की मदद से बड़ा वाला पुली घूमेगा। हम उसको जो बड़ा वाला पुली घूमेगा तो हम उसको बोलेंगे ड्राइविंग पुली फ्रेंड्स। ठीक है, अब हमें इसमें ये फाइंड करना है कि जो बड़ा वाला पुली है, छोटे वाले पुली का यदि आरपीएम चौदह सौ आरपीएम है और डाया आठ इंच का है तो बड़े वाले पुली का आरपीएम क्या होगा यदि उसका डाया सोलह इंच का है फ्रेंड्स। ठीक है, यह जो आप हमारे वीडियो में ये जो देख रहे हैं ये पुली कम्बिनेशन, ये इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है फ्रेंड्स। ठीक है, इसमें क्या होता है कि एक मोटर होता है जिसका छोटा पुली होता है, दूसरा हमें मोटर चलाना होता है जिसका बड़ा पुली होता है फ्रेंड्स। तो हमको जो रिक्वायर्ड आरपीएम चाहिए वो हम इस कैलकुलेशन को करके हम ये जान सकते हैं कि हमारे जो बड़े वाले पुली का है उसका हम पुली साइज क्या रखें कि हमारा जो डिजायर्ड आरपीएम है फ्रेंड्स वो हमें मिल जाए। ठीक है फ्रेंड, इस ये जो वीडियो है आप इसको देखिए, पूरा देखिए। मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको इसको समझाऊंगा, समझाया हूँ और यह आप इसके बाद यदि आप देख लेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं फ्रेंड्स। ठीक है, बहुत ही इजी तरीके से फ्रेंड। ठीक है, इसमें क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसका एक फार्मूला है। ठीक है, यह फार्मूला आपको मैं बता दे रहा हूँ, आप उसे याद कर लो और ये फार्मूला इंडस्ट्री में यूज होता है फ्रेंड। ठीक है, तो इस फार्मूला के हिसाब से यदि आप जाओगे तो इसका जो फार्मूला है वो है N one D one equal to N two D two. ठीक है फ्रेंड, ये इसका फार्मूला है। अब देखो फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि अब इस फार्मूले में एन वन क्या है अब आपको ये जानना है। तो एन वन है आर पी एम चौदह सौ आर पी एम है। एन वन जो है पुली एक नंबर जो छोटी वाली पुली है वो है उसका है। जो डी वन है, डी वन क्या है, ये डायामीटर है, यह छोटी वाले पुली का है। ठीक है, ये डाया है इंच में हमने यहाँ पे लिया हुआ। एन टू क्या है, जो, जो पुली हमें घुमानी है उस पुली को, उस पुली का आरपीएम हमें फाइंड करना है कि क्या आरपीएम होगा, कितनी स्पीड से हमारा वो पुली घूमेगा। और डी टू क्या है, उसका डायमीटर है जो कि इंच में है। तो हम डी टू भी आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं, किए हैं।
तो हमारे जो पहले पुली का है फार्मूला में N one D one upon D two equal to N two है, ठीक है फ्रेंड। तो हमारा एन वन चौदह सौ आर पी एम है, डी वन आठ है, आठ इंच है, upon divided by D two क्या है, सोलह इंच है, इक्वल टू एन टू। आप यदि इसको कैलकुलेट किए तो आपका क्या आया, सात सौ आर पी एम आया। सात सौ आर पी एम जो एन टू है, जो बड़ी वाली पुली है, जो ड्राइविंग, जो ड्राइवन पुली है, उसका ये आर पी एम निकल कर आया फ्रेंड्स, ठीक है। यदि आपको इस पुली कम्बिनेशन में आपको स्पीड जो ड्राइवन पुली है, जिस पुली को आपको घुमाना है उसका आरपीएम आप तेज़ करना चाहते हैं कि स्लो करना चाहते हैं, तो इसका एक सिंपल लॉजिक है कि जो, जो, जो पुली घुमा रही है, जो पुली जिसकी पुली जिसकी सहायता से जो पुली घूम रही है, जो ड्राइवन पुली है, यदि उसका साइज ड्राइविंग पुली से साइज से छोटा हो जाएगा तो वह जो ड्राइवन पुली है वह ज़्यादा आरपीएम से घूमेगा फ्रेंड्स, ठीक है। और इसी तरह से यदि हम जो ड्राइवन पुली है उसका साइज हम बड़ा कर दें ड्राइविंग पुली से, तो वो जो ड्राइवन पुली का जो आरपीएम है वो फ्रेंड्स उसका आरपीएम कम हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसका यह लॉजिक है। अब, अब आप इसको याद कर लो, ड्राइविंग पुली वो पुली होती है कि जो पुली खुद घूमती है और ड्राइवन पुली वो और दूसरे पुली को घुमाती है, और ड्राइवन पुली वह पुली होती है कि जो पुली दूसरे पुली की हेल्प से घूमती है फ्रेंड्स, ठीक है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।